हेलो फ्रेंड्स, मैं Hardeep Singh from GATI GROUP OF CLASSES आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है rajasthani school of art, लेकिन हम सिर्फ एमसीक्यूज की सीरीज करेंगे क्योंकि हम अपना पूरा सिलेबस पीछे कर चुके हैं। वो आपको ऑलरेडी हमारे जो चैनल है उसके ऊपर आपको पूरी की पूरी डिटेल मिल जाएगी, ठीक है, और आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी सभी का लिंक दे दूंगा। तो गाइज अभी शुरू करते हैं एमसीक्यूज, वो भी बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले दे बात करेंगे क्वेश्चन देखो, what is the meaning of Rajasthan, meaning क्या है। ये कई बार क्वेश्चन आ जाता है आपके ना, जितने भी क्वेश्चंस हम लेंगे वो सारे आपकी जो पैनोरमिक की बुक है या फुल मार्क्स की बुक है वहीं से लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि ये डायरेक्ट कई बार उठा के जो है डायरेक्ट डाल देते हैं। तो what is the meaning of Rajasthan, answer जो है इसका राजा मींस किंग, स्थान means place, means place of the kings. तो आपको ये याद रखना है, that simple means that is place of kings, ठीक है। और साथ में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है that is the question, what is the geographical situation of Rajasthan. अगर हम ज्योग्राफिकल सिचुएशन की बात करें, मतलब आसपास क्या है, जैसे कि एक तरफ पाकिस्तान है, पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है और गुजरात है, ये कुछ एरियाज जो है ये हमारे राजस्थान के आसपास दिखाई देते हैं। What is the other name of Rajasthani school of art, अगर हम बात करें, देखो इसके दो नेम हैं, ठीक है ना, यहाँ पे हम, अ, आपको ऑप्शंस भी दे रहे हैं, Rajput school of art, Mewar school of art, pahari school of art, mughal school of art. कौन सा और नाम म-, माना जा सकता है, ये आपको याद रखना है। ये है राजपूत स्कूल ऑफ आर्ट। अगर साथ में एक और ऑप्शन भी आ जाए हिंदू स्कूल ऑफ आर्ट, इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन आ जाए तो आपका वो सही आंसर है, ठीक है। अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the sub schools where the first form of Rajasthani art जो है सबसे पहले फ्लरिश हुई। तो हमारे पास ऑप्शंस हैं Kishangarh school, Mewar school, Bundi school, Ajmer school. तो क्या होगा आंसर, ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है कि आपको अपनी बुक के ऊपर देखना है, ठीक है ना, बुक से ही थोड़ा बहुत इंस्पिरेशन लेके काम करना है। तो आपका आंसर है मेवाड़ स्कूल ऑफ आर्ट, जिसको हम प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आर्ट भी बोलते हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाए कि, अ, मेवाड़ स्कूल का और नाम बताओ, तो आप उसको बोल भी सकते हो कि भाई this is the purest form of Rajasthani art. अगला क्वेश्चन है, what is the major theme of Nathdwara paintings. ये देखिए आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, हमने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपकी बुक में अवेलेबिलिटी है, लेकिन वहां पे आपको ढूंढने पड़ेंगे, हम आपको ढूंढे हुए ही दे रहे हैं। तो what is the major theme of Nathdwara paintings, तो love scenes of Radha and Krishna, portraits, Mughal court scenes, love scenes of Ram and Sita, इनमें से कौन सा आपको ऑप्शंस जो है वो चूज करना है। The answer is love scenes of Radha and Krishna, तो ऑप्शन है आपका ए जो बिल्कुल सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the state of Kishangarh was under whose time period या रेन मान लो, है ना, कौन से टाइम पीरियड में अगर हम देखें रिजाइम में या कुछ भी है, तो राजा किशन सिंह, करण सिंह, राम सिंह, राय सिंह, ये हमारे पास चार जो है वो ऑप्शंस हैं। तो हमारा आंसर है राजा किशन सिंह, जो कि एट्थ सन ऑफ राजा उदय सिंह ऑफ जोधपुर के जो राजा थे राजा उदय सिंह, उनके एट्थ सन है, उनके आठवें बेटे हैं राजा किशन सिंह। तो उनके अंडर ही जो है किशनगढ़ स्कूल आपको बिल्कुल याद रखना है। किशन है, यहाँ पे भी किशन है, ये भी किशन, ये भी किशन, ठीक है ना, तो इसको थोड़ा बहुत लिंक करके चलना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है under whose patronage the art of Kishangarh जो है इसके पूरे पीक पे पहुँच चुकी थी, मतलब एक बहुत ही अच्छी आर्ट अगर हम माने कि होने वाली है, है ना, राजा किशन सिंह, सावन सिंह, उदय सिंह या राज सिंह। तो आपको ये बिल्कुल याद रखना है that is राजा राज सिंह, है ना, उनके टाइम पे जो है वो काफी ज्यादा मतलब पेट्रोनेज, आपको ये बिल्कुल ख्याल रखना है। पेट्रोनेज क्या होता है? पेट्रोनेज होता है जैसे कि अ, पैसा देना, कमीशन करना, है ना, कि किसी काम के लिए आप क्या राजा पैसे जो है वो दे रहे हैं कि आप पेंटिंग करो, कोई बात नहीं, खर्चा हम देंगे, ठीक है ना। तो अगला जो क्वेश्चन है what is the other known name of Raja Sawan Singh of Kishangarh? Raja Sawan Singh जो है किशनगढ़ के, उनका अदर नेम क्या है? नागरीदास, उत्कल राम, मेघदूत, राजा राज सिंह। हाँ बिल्कुल सही आपका आंसर है, that is Nagaridas. जो आपने सोचा था वो बिल्कुल सही है। नागरीदास जो है वो उनका दूसरा नाम है। ये आपको बिल्कुल याद रखना है कि जो राजा सावन सिंह थे वो एक पोइट भी थे, ठीक है ना। तो इसी की वजह से उन्होंने जितनी भी पोइम्स लिखी है ना, उनके नीचे उन्होंने नागरीदास करके जो नाम है उसको वो किया है, मतलब हाईलाइट किया है, ठीक है ना। नागरीदास जो थे, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरीदास वाज फॉलोअर और devotee of which of the sect, मतलब कौन सा सेक्ट था हिंदुइज्म में जिसको वो मानते थे, है ना, पर्टिकुलर जिसके लिए वो डेवोटी थे, जिसकी वो भक्ति करते थे। कृष्ण, रामा, विष्णु, इंद्र। बिल्कुल सिंपल सा आंसर है, that is Krishna. आपको ये बिल्कुल ना ध्यान रखना है, ज्यादातर जो मिनिएचर्स पहले टाइम में हुई हैं राजस्थानी पहाड़ी, तो ज्यादातर वहाँ पे कृष्ण जी को ही माना गया है कि उनके ऊपर ही काम किया गया है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो यहाँ पे कृष्ण जी जो हैं उनको मानते थे, वो उनके वो थे, और साथ ही में कौन सा सेक्ट, वल्लभ सेक्ट, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ठीक है ना, वल्लभ सेक्ट, ठीक है। आ, अच्छा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the year Sawan Singh कब मरे, है ना, उनकी डेथ कब हुई। तो कौन से ऑप्शंस हैं हमारे पास, 1764, 65, 1864, 1821। तो ऑप्शन है 1764, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the famous artist of Mewar school of art? Mewar school का जो फेमस आर्टिस्ट है वो कौन सा था?
Sahibdin, Kishan Singh, Utkal Ram, Nihal Singh. तो आपको ये बिल्कुल याद रखना है, क्योंकि आप ऐसा भी बना सकते हो कि कोई एक लिस्ट बना लो, है ना, जैसे कि अगर आपको याद नहीं होता है, है ना, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप ऐसे भी कर सकते हो, जैसे कि मेवाड़ स्कूल है उसके अंडर कौन सा आर्टिस्ट आता है, है ना, तो राजपूत स्कूल है उसके अंदर कौन सा आर्टिस्ट आता है, पहाड़ी स्कूल है उसके अंदर कौन सा आर्टिस्ट आते हैं, है ना, ये आप एक लिस्ट बना सकते हो। तो हमारा ऑप्शन है that is answer है साहिबदीन, है ना। तो आपको ये याद रखना है, साहिबदीन की दो पेंटिंग्स आपके सिलेबस में थी पहले, Maru Ragini that is A and B, लेकिन अभी कोविड की वजह से जो कम किया गया सिलेबस उसमें आपकी सिर्फ मारू रागिनी ए है, उसके पिछले साल भी मारू रागिनी ए ही थी। Who among were the patrons of Mewar school of art? Patrons मतलब कि किसने पैसा दिया उनको काम करने के लिए। राणा प्रताप जगत सिंह वन, राणा प्रताप जीवन सिंह, जगत सिंह टू, निहाल चंद और निहाल सिंह, राजा राज सिंह। तो ऑप्शन जो आपका आंसर है that is Rana Pratap Jagat Singh one, आपका ए जो ऑप्शन है ये आपका आंसर है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the sub school faces जो है वो रिफाइंड हो चुके थे, मास्क जो था वो पिंकिश था लगने लगा था, वाटर जो था उसको वेवी लाइंस के रूप में बनाया जाने लगा था। तो ये कौन सा जो है हमारे पास ऑप्शंस है Mewar school, Jodhpur school, Bundi school और अजमेर स्कूल। ये आपका स्पेशलाइजेशन है that is of Bundi school, तो हमारा आंसर है that is Bundi school. <clears throat> आपको बिल्कुल याद रखना है। अगर आपको कोई पूछ भी लेना कि भाई बूंदी स्कूल के कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ, तो आप सीधा यहाँ पे बिना देखे बिना सोचे समझे ये चीजें आपको लिख देनी है, ठीक है ना, कोई भी आपका जो आंसर है वो गलत नहीं कर पाएगा। अगला क्वेश्चन है, in which of the characteristics Deccan influence can be seen in Bundi school. Bundi school में डेक्कन इन्फ्लुएंस कैसे देखा जा सकता है, ऐसा कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स है? वो देखिए, cylindrical forms of women, women को ऐसे रिप्रेजेंट किया गया है, गार्डन्स बनाए गए हैं, फाउंटेन्स हैं, आर्किटेक्चर जो है वहां का, जो उनकी इमारतें बनी हुई हैं उनमें काफी ज्यादा जो है वो डेक्कन का इन्फ्लुएंस जो है वो हमें दिखाई देता है। What is the other name of Jodhpur school of art? Mewar, Marwar, Bundi, Ajmer. तो यहाँ से एक ऑप्शन तो हम पहले से काट देते हैं कि भाई मेवाड़ स्कूल ये तो है ही नहीं, हो ही नहीं सकता है ना। तो आंसर जो है that is Marwar school of art, है ना, जो आपका जो है बी आपका जो है वो ऑप्शन आपका आंसर है, ठीक है ना। अच्छा, who were the patrons of Jodhpur school, उनके पैटर्न्स कौन से थे? पहले हमने बूंदी स्कूल के की है ना, अभी हम पैटर्न्स देखेंगे जोधपुर स्कूल के। जैन मर्चेंट्स, अगर हम इनिशियल स्टेज की बात करें, मतलब कि जो शुरुआती जब स्कूल शुरुआत हुआ तो वहां पे जैन मर्चेंट्स ने ज्यादा कमीशन किया काम। उसके बाद जो राजा मान सिंह है उन्होंने भी काफी ज्यादा काम जो है वो कमीशन किया है। तो अगर आपको ये क्वेश्चन भी आ जाए कि इनिशियल स्टेज में कौन था, तो आप ऑप्शन दोगे जैन मर्चेंट्स को, वहां पे टिक करोगे। अगर आपको आ जाए लेटर स्टेज में तो राजा मान सिंह, अगर सिंपल आ जाए तो दोनों में से कोई भी नाम हो तो आप वहां पे जो है वो टिक कर सकते हो, ठीक है। तो who is the subject matter, what is the subject matter of Jodhpur illustration? Jodhpur में जो पेंटिंग्स बनाई गई हैं, इलस्ट्रेशंस बनाई गई हैं, वो उनका सब्जेक्ट मैटर क्या है? That is Shiv Puran, Nal Charitra, Durga Charita and Panchatantra. जो ये चार जो ऑप्शंस हैं आपके, ये चारों के चारों बिल्कुल सही होंगे। इन चारों में से कोई भी आपका ऑप्शन में अगर आ जाए तो आप आंखें बंद करके इन चारों में से किसी एक पे जो है वो लगा सकते हो, ठीक है ना। शिव पुराण ऑब्वियसली शिव जी के साथ बेस्ड है। जो दुर्गा चरिता है that is माँ दुर्गा के ऊपर। नल चरित्र जो है वो एक पोइट्री है, एक पंचतंत्रा जो है वो ऑब्वियसली बात है, है ना, तो एक तांत्रिक फॉर्म है, उसके ऊपर जो है वो काम किया गया है। What is which of the manuscript found in the Apabhramsha style, जो है कौन सा मैन्यूस्क्रिप्ट है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। हमारी पूरी की पूरी जो सिलेबस है ना उसमें सिर्फ एक ही पेंटिंग है। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस हैं Meghdoot, falcon on the bird rest, Raja Singara in Krishna with gopis. तो ऑप्शन जो है हमारा आंसर है that is Meghdoot. सिर्फ एक ही पेंटिंग है हमारे पूरे के पूरे सिलेबस में जो कि अपभ्रंशा जो स्टाइल है उस स्टाइल में बनाई गई है, ठीक है ना। अच्छा, who were the patrons of Bikaner school of art? Bikaner school of art जो है उसके पैट्रन्स कौन से थे? राजा राय सिंह, करण सिंह, अनूप सिंह, राजा राय सिंह, कमल सिंह, राजा राज सिंह, हरिंदर सिंह। तो ऑप्शन है क्लियर है, राजा राय सिंह, करण सिंह, अनूप सिंह, ये तीनों के तीनों बंदे जो हैं ये यहाँ के पैट्रन्स थे, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, वेयर द आर्ट, मतलब पेंटिंग्स जो बीकानेर की अभी कहाँ पे प्रेजेंट टाइम में जो है वो प्रिजर्व करके रखी गई हैं या उनको रखा गया है, मतलब हम लोग जहां से देख सकते हैं, ठीक है ना। अनूप महल, सुजान महल, अनूप महल नेशनल म्यूजियम, राय महल, सुजान महल नेशनल म्यूजियम, इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा? तो मेरे हिसाब से तो बनता है A, that is Anoop Mahal and Sujan Mahal, obvious सी बात है। तो यही आपका जो है वो आंसर है, क्योंकि तकरीबन अगर हम देखें तो ज्यादातर जो पेंटिंग्स हैं वो नेशनल म्यूजियम में पड़ी हैं, लेकिन यहाँ पे हमने इसलिए इसको स्पेशलाइजेशन किया है क्योंकि बीकानेर की जो है वो स्पेशल अनूप महल और सुजानपुर जो सुजान महल है वहां पे पेंटिंग्स इसको प्रिजर्व किया गया है। तो अगला क्वेश्चन है, what are the areas around the Kishangarh school of art जो है उसके आसपास कौन सा एरिया जो है वो है? रायगढ़, जोधपुर, अजमेर। तो इनमें से ऑप्शन जो है that is Jaipur, Jodhpur and Ajmer, जो आपका डी ऑप्शन है ये आपका बिल्कुल सही आंसर है। देखो राजस्थान में तो है ही है, ऑब्वियस सी बात है, है ना, बूंदी उसके आसपास नहीं है, ठीक है ना, तो आपको ये बिल्कुल चीजें याद रखनी है, ठीक है। अच्छा, तो अगला है who was the famous artist of Kishangarh school of art. देखो सीधी सी बात है, याद रखना भाई पेंटिंग कौन सी फेमस है, है ना। यहाँ पे निहाल चंद, साहिबदीन, अमृता शेरगिल, एम एफ हुसैन। किशनगढ़ स्कूल में एक ही आर्टिस्ट था जो मेन था, that is Nihal Chand, है ना। तो answer is Nihal Chand. Who was Bani Thani? Bani Thani कौन थी? अभी देखो इसके भी कई ऑप्शंस बनते हैं। देखो लवर ऑफ राजा सावन सिंह, अगर ये ऑप्शन आ जाए तो ये भी बिल्कुल सही है। एक है attendant to step mother of the Raja Sawan Singh, है ना, ये भी ऑप्शन सही है। एक और बोल सकते हैं कि, uh, this is a painting of निहाल चंद, है ना, ये भी बोल सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी आपकी बिल्कुल सही होगी। ये आपकी जो पेंटिंग है ये वाली बनी ठनी की पेंटिंग है, ठीक है ना, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो what is the subject matter of Rajasthani school of art? भाई ये तो बहुत ही बड़ा है, रिलीजियस पेंटिंग है, लिटरेरी पेंटिंग्स हैं, बहुत सारी हैं, है ना। तो what is profile face क्या होता है, ये आपको ध्यान रखना है। एक चश्म, डेढ़ चश्म, full face and all of the above, है ना। नहीं भाई, प्रोफाइल आप फोटो खिंचवाते हो ना तो आप बोलते हो कि भाई साइड पे साइड पोज दे, साइड पोज दे, साइड पोज क्या है, मतलब प्रोफाइल फेस है, है ना। लेकिन उसमें क्या है, आपका एक चश्मा ही आएगा, ठीक है ना। जैसे कि ये वाला, ये वाला हमें दिखाई दे रहा है, एक चश्मा ही, ठीक है ना, ये बिल्कुल आपने ध्यान रखना है। Is there any type of perspective can be seen in the Rajasthani school of painting? क्या हम पर्सपेक्टिव देख सकते हैं? पर्सपेक्टिव क्या होता है? दूर और नजदीक का ज्ञान, है ना। क्या ये पॉसिबिलिटी है? नो, वहां पे हम कहीं भी पर्सपेक्टिव नहीं देख सकते। अगला क्वेश्चन है, on which of the painting Indian government जो है उन्होंने एक पोस्टल स्टैंप इशू कर दिया। सीधी सी बात है, Radha Bani Thani, Krishna with gopis, lifting mount Govardhan, horses. सीधी सी बात है, एक ही फेमस पेंटिंग है, that is Radha Bani Thani. इसके ऊपर जो है वो पो-, पोस्टल स्टैम्प, मतलब के जो पोस्ट ऑफिस में स्टैम्प हमें मिलते हैं ना छोटे छोटे, ठीक है ना, वो जो है उसके नाम पे वो बना दिया गया। एनी वन एग्जाम्पल जहां पे हम क्राउडेड सीन्स देख सकते हैं, ठीक है ना, क्राउडेड सीन्स, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। Krishna lifting mount Govardhan, falcon on the bird rest, Mother Teresa, Radha Bani Thani, किसमें देख सकते हैं? तो ऑब्वियस सी बात है कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धना, है ना, जो पेंटिंग है जो आपकी, उस पेंटिंग में हम देख सकते हैं। वैसे तो ये पहाड़ी स्कूल की पेंटिंग है, अगर आपको कोई पर्टिकुलर पूछ ले कि भाई राजस्थानी स्कूल में बताओ, है ना, राजस्थानी स्कूल में आपने क-, कहाँ पे देख लिया, तो ऑब्वियस सी बात है फिर हम राजस्थानी स्कूल का बताएंगे। लेकिन अगर आपको ये ऑप्शन दिया गया है that is Krishna lifting mount Govardhan, तो बिना देखे कृष्णा लिफ्टिंग माउंट गोवर्धन जो आपकी पेंटिंग है उस पर आपने निशान लगा देना है। What is Riti Kavya and Bhakti Sagar? Riti Kavya और भक्ति सागर दोनों क्या चीज है? ऑब्वियस सी बात है एक रोमांटिक पोएट्री है, ऑब्वियस सी बात है ना, रीति काव्या तो भक्ति से अलग ही रहा है, this is devotional poetry, ठीक है ना, तो पोएट्री है, इनके ऊपर भी पेंटिंग्स बनाई गई हैं। अगर हम बात करें कि राजस्थानी पेंटिंग्स जो है उन पे किसका इन्फ्लुएंस देखा जा सकता है, folk art, Mughal influence, Deccan influence, modern art या ऑल ऑफ the above, सभी का देखा जा सकता है। Folk art and Mughal influence, क्योंकि डेक्कन इन्फ्लुएंस हमने नहीं देखा क्योंकि वो बाद में बना, मॉडर्न आर्ट भी बाद में आई, है ना, ऑल ऑफ the above, तो इसलिए ऑप्शंस बनता ही नहीं है। तो हमारा आंसर जो है that is folk art and Mughal influence, ठीक है ना, ये बिल्कुल ध्यान रखना है। What is the meaning of Samvat? Samvat का क्या मीनिंग है? सामवंत क्या होता है? That is सरका, मींस एक टाइम पीरियड। आप एक एग्जांपल ले लो, 1885 सामवंत भी लिख सकते हैं, अगर सिरका लिखना है तो वो भी लिख सकते हैं। हमने ये देखा है कि मारू रागिनी जो है उसके ऊपर भी लिखा हुआ है, तो सब्जेक्ट मैटर अगर पूछे कि मारू रागिनी ए का कौन सा सब्जेक्ट मैटर है, राग रागिनी इस पे बनाया गया है, बारहमासा पे बनाया गया है, तांत्रिक फॉर्म्स में बनाया गया, ऑल ऑफ द अबव कुछ में बनाया गया है। तो ऑब्वियस सी बात है, हमें बिल्कुल ध्यान रखना है राग रागिनीज के ऊपर जो पेंटिंग है ये बनाई गई है। This is your Maru Ragini A, ठीक है ना। अच्छा, क्वेश्चन है camel is represented as whom in the painting Maru Ragini B, है ना। तो आपको यहाँ पे एक रिप्रेजेंटेशन ऑफ ढोला मारू, वैसे तो ये आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पे एक क्वेश्चन इसका कर लेते हैं कि भाई जो ढोला मारू की जो पेंटिंग है, है ना, जो मारू रागिनी बी जो है उसमें ढोला मारू एक मेल है, है ना, उसको रिप्रेजेंट किया गया है कि भाई हाँ उसकी प्रेजेंटेशन को जो है ये डिपिक्ट करता है, ठीक है। तो अगला है what is the meaning of chugan. Chugan का क्या मतलब, आपकी पेंटिंग है ना चुगान प्लेयर, उसमें चुगान का क्या मतलब है? Polo, football, cricket, none of the above, कौन सी गेम के साथ रिलेटेड है? This is related to polo, ठीक है ना। लेकिन हमने यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि वो हॉर्सेस पे खेल रहे हैं, ठीक है ना, हॉर्सेस पे भी पोलो खेली जा सकती है, तो ये हमने बिल्कुल ध्यान रखना है। पेंटिंग है कृष्णा ऑन स्विंग, ये कौन से सब्जेक्ट मैटर के ऊपर डिपेट करती है, है ना। Rasik Priya poetry of Keshavdas, Mahabharata, Baramasa, Akbarnama. Simple सी बात है, सीधी सी बात है, रसिक प्रिया पोएट्री ऑफ केशवदास, ठीक है ना। ये आपकी जो पेंटिंग है that is Krishna on swing, जिसमें कृष्ण जी को दो पार्ट्स में दिखाया गया, upper ground and lower part में। Which symbols has been shown with the paintings of Radha and Krishna, है ना, ऐसे ऐसे राधा कृष्ण को कैसे दिखाया गया? ऑब्वियसली बात है, that is love between God and human soul. Human soul is as Radha and God is as Krishna, ठीक है ना। ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। यहाँ पे बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड वाला प्यार बिल्कुल भी नहीं है। This is a love between the God and the human soul, मतलब भक्ति भाव जो है उसको दिखाया गया है, वो प्रेम भाव है, है ना, क्योंकि हम भी तो परमात्मा से प्यार करते हैं, ठीक है। तो विच टाइप ऑफ फिंगर्स जो है वो radha bani thani की कौन सी, किस तरीके की फिंगर्स बनी हुई है? टेपरिंग फिंगर्स, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है ना। जब भी आपकी फिंगर्स जो है वो इस तरीके की बनाई जाए तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, this is tapering fingers, है ना, जिसमें जो है आपके यहाँ पे भी एक मेहंदी टाइप का जो है वो लगा हुआ दिखाई दे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है how many figures जो है वो painting Bharat meets Rama at Chitrakoot में दिखाया गया है, कितनी फिगर्स बनाई गई हैं? 49, 47, 50, 53। तो आपका आंसर है 49 फिगर्स। ये आप पूरी की पूरी काउंट भी कर सकते हो, 49 फिगर्स जो है वो टोटल बनाई गई हैं। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि भाई crowded scene from Rajasthani school of art किस पेंटिंग में दिखाया गया है, तो आप ये आंसर लिख सकते हो, Bharat meets Rama at Chitrakoot. अगर आपको बेसिकली मतलब ये क्वेश्चन आ जाए, लेकिन अगर आपको ये क्वेश्चन आ जाए, मान लो कि यही क्वेश्चन आ गया आपको कि कौन सी पेंटिंग जो है वो क्राउडी सीन वाली है, उसमें आपको ऑप्शन ये भी आ गया भारत मीट्स रामा एट चित्रकूट, आपको ऑप्शन वो भी आ गया कि भाई Krishna lifting the Mount Govardhan, तो आपको Krishna lifting the Mount Govardhan जो है उसको आ, जो है वो टिक करना है, वो आंसर देना है, क्योंकि उसमें ज्यादा क्राउडी सीन्स है, है ना। What is the subject matter और the form which of the text Bharat meets Rama at Chitrakoot, है ना, उसका सब्जेक्ट मैटर क्या है या कौन से सब्जेक्ट मैटर से लिया गया है, महाभारत से, रामायण से, बारहमासा से या बाबरनामा से। ऑब्वियसली बात है that is taken from Ramayana, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि राम सीता रामायण में थे, महाभारत में नहीं थे। ये आपकी बुक में भी गलत दिया गया है, ठीक है ना, वहां पे महाभारत लिखा गया है लेकिन this is not Mahabharat, है ना, क्योंकि महाभारत में तो कृष्ण, अर्जुन, है ना, वो सारे भीम ये थे, यहाँ पे तो राम सीता जी जो है उनको दिखाया गया है, ठीक है ना। अच्छा, ये आपकी एक छोटी सी मैंने कोशिश की है कि भाई आपको चलो एक पूरी की पूरी लिस्ट दे दी जाए, जैसे कि आपकी एक पेंटिंग है मारू रागिनी ए, उसका आर्टिस्ट है साहिबदीन, सब स्कूल है मेवाड़, टाइम पीरियड है एटीन सेंचुरी, टेक्निक है टेम्परा एंड कोर्टसी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली। अच्छा, सभी की कोर्टसी सेम ही है, सभी की टेक्निक सेम है। अगर आपको टेम्परा टेक्निक के बारे में पढ़ना है कि वो कौन सी है तो आप हमारी राजस्थानी स्कूल की जो पहली वीडियो है, है ना, फर्स्ट वीडियो, उसमें आप पढ़ सकते हो। मारू रागिनी बी, उसका भी आर्टिस्ट सेम है, सब स्कूल सेम है, लेकिन टाइम पीरियड थोड़ा सा डिफरेंट है। राजा अनिरुद्ध सिंह हारा, वैसे मेरे को ये नहीं समझ आया कि अगर हम एटीन सेंचुरी लिख रहे हैं तो इतना टाइम पीरियड का फर्क क्यों नहीं डाल रहे हैं, है ना। Raja Anirudh Singh Hara, Utkal Ram, Bundi eighteen century, Chaugan players is Dana, Jodhpur eighteen century, Krishna on swing that is by Nooruddin जो आर्टिस्ट हैं, बीकानेर इसका सब स्कूल है 1683 AD, radha bani thani Nihal Chand Kishangarh 1760 AD and Bharat meets Rama at Chitrakoot that is Guman by from Jodhpur school of art and the time period is eighteen century. बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन है कि सर ये सिलेबस में से बहुत सारी चीजें काट दी गई हैं लेकिन फिर भी आप पढ़ा रहे हो, बट अब पढ़ा तो मैं रहा हूँ, ऑब्वियस सी बात है, है ना, क्योंकि मेरे को सीबीएसई पे थोड़ा सा कम भरोसा है कि वो क्वेश्चन डालेंगे या नहीं डालेंगे, तो अगर एक आधा क्वेश्चन हम कर भी लेते हैं तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। तो कोशिश करना कि करते रहो। तो यहीं पे हम आप जो आज की वीडियो है वो खत्म करते हैं। जो नेक्स्ट वीडियो हम लेके आएंगे वो है होगी pahari school of art. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज गाइस इसे शेयर करें और दबा के शेयर करें, है ना। और साथ में ना एक और बात आप बिल्कुल याद रखना, कमेंट जरूर करना, क्योंकि आपके कमेंट्स बहुत ही वैल्यूएबल हैं। मैं हर एक कमेंट्स का जो है आपको आंसर दूंगा, तो प्लीज कमेंट जरूर करना। Thank you very much guys, bye bye everyone.